नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं अजमेर की जो दरगाह शरीफ है वहाँ पर एक विवाद हो गया। आज हम उस विवाद को देखेंगे। हम जानेंगे अजमेर दरगाह की जो कहानी है, यानी ख्वाजा गरीब नवाज की जो कहानी है वो क्या है, कहाँ से शुरू हुई, क्या विवाद है। जो दरगाह है वहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो दरगाह है वो वहाँ पर पहले कभी शिव मंदिर हुआ करता था और उस शिव मंदिर को तोड़कर यहाँ पर ये दरगाह बनाई गई है। अभी हाल ही में इससे पहले आपने देखा होगा संभल, उत्तर प्रदेश के अंदर संभल में आपने वहाँ पर एक ऐसा ही मामला आपके सामने नजर आया था। जामा मस्जिद जो थी संभल में, तो वहाँ पर बोला जाता बोला जा रहा था कि हरिहर का मंदिर था और हरिहर के मंदिर को तोड़कर जो है वो मस्जिद बनाई गई थी। तो ये जो याचिका जो है अजमेर COURT के अंदर डाली गई और अजमेर COURT ने जो है वो याचिका स्वीकार भी कर ली है। अब स्वीकार करने के बाद काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है वो दिमाग में आ भी रहे हैं। जैसे पिछली वीडियोस में मैंने कवर किया था, एक हमारे देश में प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 चलता है कि भाई ये क्या करता है, इसके अंदर क्या खामियां हैं, क्या क्या इसके अंदर अमेंडमेंट की मांग की गई है, क्या इसको चैलेंज किया गया है COURT के अंदर, इन सब चीज़ों को हम जानने वाले हैं। और ये जो मामले निकल कर आ रहे हैं, क्या ये एक्ट इनको रोक नहीं पा रहा है, तो इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से हम देखेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये आपके लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, पिछला बुधवार, हमें बुधवार से कोई लेना देना नहीं है। हमें इंपॉर्टेंट जो देखना है वो ये है कि अजमेर की एक अदालत ने अजमेर शरीफ दरगाह, जो एक तरीके से सूफी संत ख्वाजा Muinuddin चिश्ती, जिनको हम कह सकते हैं कि Muinuddin, Muiniddin, मुइन अल-दीन से भी लिखा जाता है, वो उनके दरगाह के सर्वेक्षण का अनुरोध करने वाली एक याचिका को स्वीकार कर लिया। ये सूफी संत को एक तरीके से समर्पित थी ये दरगाह जो है। और यहाँ पर कहा गया कि इस दरगाह पर जो है पहले हिंदू मंदिर, शिव मंदिर हुआ करता था और उस शिव मंदिर को तोड़कर जो है यहाँ पर ये दरगाह बनाई गई है। तो ये बात बोली गई और इस याचिका को स्वीकार कर लिया गया। किसने स्वीकार कर लिया? अजमेर की एक अदालत ने यहाँ पर इसको स्वीकार कर लिया। अब जैसे ही अजमेर की अदालत ने स्वीकार किया, ऑब्वियसली वो ये मांगते हैं कि आपके पास क्या एविडेंस है जो आप ये बोल रहे हैं कि आ, आप यहाँ पर दरगाह होने का मतलब ये कह रहे हैं कि यहाँ पर कभी शिव मंदिर हुआ करता था, तो शिव मंदिर किस बेस पे आप बोल रहे हैं? तो इसके लिए यहाँ पर कुछ प्रूफ भी प्रूफ भी यहाँ पर पेश किए गए थे हिंदू पक्ष के द्वारा। हम उनको भी जानेंगे कि क्या प्रूफ दिए गए हैं। तो यहाँ पर दावा किया गया कि दरगाह का निर्माण जो है वो हिंदू और जैन मंदिरों को ध्वस्त करने के बाद किया गया है। क्लियर हुआ? तो आज के हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करेंगे एक्सप्लेन जो इसकी स्टोरी है ऑफ अजमेर दरगाह और ख्वाजा गरीब नवाज। क्लियर हुआ? तो आगे बढ़ने से पहले, इस स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक एक्ट बता देता हूं। वो एक्ट है उपासना स्थल विशेष प्रावधान अधिनियम 1991।
यानी कि place of worship act, special provision act है, उन्नीस सौ इक्यानवे आया था। देखिए कांग्रेस आई थी 1991 में, तो अपने मैनिफेस्टो में उन्होंने कहा था कि हम इस तरीके का प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट लेकर आएंगे। ये प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट लाने का मतलब क्या था? ये मतलब ये था कि पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त 1947, 1947 को जो स्थान, मतलब कि जिस जगह पे कोई मंदिर बना हुआ है, कोई मस्जिद बना हुआ है, उसको एज इट इज रहने दिया जाएगा, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। परिवर्तन इन द सेंस कि भाई कोई अगर मंदिर बना हुआ है तो उसे मस्जिद में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, अगर कोई मस्जिद बनी हुई है तो उसे किसी मंदिर में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर यह बोला गया उपासना, इसकी जो परिचय है, इसका डेफिनेशन क्या कहती है, उपासना स्थल अधिनियम 1991 का उद्देश्य जो है उपासना स्थलों की धार्मिक स्थिति को संरक्षित रखना तथा विभिन्न धार्मिक संप्रदायों के बीच या एक ही संप्रदाय के भीतर धर्मांतरण को रोकना। इस चीज को समझना, विभिन्न धार्मिक संप्रदायों के बीच, मतलब कि मैंने कहा ना मस्जिद का मंदिर में और मंदिर का मस्जिद में, इन दोनों को तो रोकना ही रोकना, आपस मतलब कि इसके अलावा क्या है, एक ही संप्रदाय, यानी कि होता है ना कि मस्जिद इस्लाम है, इस्लाम के अंदर दूसरा संप्रदाय है, कहे कि भाई पहले ये हुआ करता था, उसके अंदर अब दूसरा परिवर्तन करना चाह रहे हैं, तो एक ही धर्म के अंदर दूसरे संप्रदाय में भी वो परिवर्तन नहीं कर सकते, इसको भी ये रोकते हैं। क्लियर? इस अधिनियम का उद्देश्य क्या था भाई? इस अधिनियम का उद्देश्य जो बोला गया था कि भाई जो आने वाले टाइम में लड़ाई होंगी इस चीज को लेकर कि यहाँ पर कभी मंदिर होता था, यहाँ पर कभी मस्जिद होती थी, या यहाँ पर कोई और स्थान हुआ करता था, तो उस चीज को रोकना, वहां पर एक तरीके से सांप्रदायिक सद्भाव बनाए रखना, इसलिए ये एक्ट लेकर आया गया था। अब यहाँ पर इस एक्ट के अंदर कुछ सेक्शन है, उनको समझ लीजिए। एक है सेक्शन 3, जिसमें बोला गया किसी भी उपासना स्थल को पूर्णतः यानी इंटायरली, कंप्लीटली या पार्शली, यानी कि थोड़ा बहुत भाग आप उसको अगर परिवर्तित कर रहे हैं तो नहीं कर सकते, आप कंप्लीट भी नहीं कर सकते, आप इवन उसका छोटा भाग भी कन्वर्ट नहीं कर सकते। जैसे ज्ञानव्यापी मस्जिद के अंदर ऐसी चीजें हमें देखने को मिल रही हैं। क्लियर? तो वो ऑब्वियसली वो चीजें जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी पेंडिंग केस चल रहा है, हम उसके ऊपर भी कोई टिप्पणी नहीं कर सकते। एक हमारे सामने बोला गया सेक्शन 4 उसका सब क्लोज 1, जिसमें बोला गया यह अनिवार्य करता है कि उपासना स्थल की जो धार्मिक पहचान 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की स्थिति से अपरिवर्तन रहनी चाहिए, मतलब उसमें कोई भी फेरबदल नहीं किया जाना चाहिए। धार्मिक चरित्र को बदलने का कोई भी प्रयास जो है वो निषिद्ध होगा, अगर कन्वर्ट करने की कोशिश की तो उसे प्रोहिबिट यानी उसे रोका जाएगा। वहीं सेक्शन 4 का सब क्लोज 2 कहता है यह विधेयक 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले किसी उपासना स्थल के धार्मिक स्वरूप के परिवर्तन से संबंधित सभी चल रही कानूनी कार्रवाई को समाप्त करता है। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि अगर कोई भी केस इस चीज को लेकर चल रहा है कि भाई यहाँ पर मस्जिद नहीं यहाँ मंदिर हुआ करता था, तो इस चीज को समाप्त कौन सा एक्ट करता है? ये 1991, इस 1991 का सेक्शन 4 सब क्लोज 2 ये बात बोलता है कि हाँ वो कार्रवाई नहीं चल सकती।
तथा ऐसे स्थानों की धार्मिक स्थिति को चुनौती देने वाले नए मामलों को शुरू करने से शुरू करने पर भी रोक लगाता है। अब सवाल ये उठता है, अरे सर यहाँ पर तो बोल दिया कि सेक्शन 4 में ये बात बोली गई है कि हाँ मंदिर मस्जिद जो है वो मंदिर में कन्वर्ट नहीं हो सकती, तो रामलला का मंदिर जो है वो कैसे बन गया वहाँ पर, वहाँ पर तो पहले बाबरी मस्जिद थी। तो ये सब चीज़ें जो है हम उसको भी देखने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर एक स्पेशल एग्जम्पशन भी डाली गई थी। और उसके अलावा हम ये भी देखेंगे, अरे अजमेर में सर ये बोल दिया कि यहाँ पर मस्जिद, ये जो दरगाह नहीं, यहाँ पर पहले शिव मंदिर हुआ करता था और यहाँ पर COURT के अंदर याचिका भी स्वीकार कर ली गई, तो क्या ये एक्ट वहाँ पर नहीं रोकता क्या? तो अब इस चीज़ को समझने की बारी आती है, क्यों एक्ट को नहीं रोक सकता। देखिए यहाँ पर एक एग्जम्पशन है, सेक्शन 5 एग्जम्पशन डाली गई है, जिसमें बोला गया है अयोध्या विवाद वाला, तो जिसमें राम जन्मभूमि को यहाँ पर छूट दी गई थी कि नहीं हम इसके ऊपर कोई नहीं करेंगे, हाँ यहाँ पर जो COURT जो फैसला देगा, अंतिम जो फैसला होगा हम उसको मानेंगे। तो जैसे आपको पता है जो मामला आपके सामने आया था अयोध्या विवाद के अलावा अधिनियम में निम्नलिखित कुछ और भी छूट दी गई है कि भी एक तो यहाँ पर ये छूट दी गई थी अयोध्या विवाद का, इसके अलावा और छूट क्या दी गई, ये भी छूट दी गई कि कोई भी उपासना स्थल जो प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारक है या प्राचीन स्मारक तथा पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम 1940, 1958 के अंतर्गत आने वाली कोई चीज है, तो वहां पर भी ये वाला एक्ट लागू नहीं होगा। क्लियर हुआ? ऐसे मामले जो पहले से ही आपसी समझौते से सुलझा लिए गए हों या निपटा दिए गए हों, क्लियर? भाई आपसी समझौता हो गया कि दो कम्युनिटीज के बीच में, ठीक है भाई आपने कहा आपके पास यहाँ पर पहले कोई और स्थल हुआ करता था तो ठीक है आप बना लीजिए, तो आपसी समझौता हो गया वहां पर, क्लियर। अधिनियम के लागू होने से पहले हुए धर्मांतरण, अधिनियम का लागू होने से पहले अगर कोई कन्वर्ट हो गया था तो वो भी एज इट इज रहेगा, इस चीज को ध्यान रखना है। यहाँ पर एक और चीज आती है सेक्शन 6, एक जो चंद्रबाई सी सीजीआई जो हमारे हुआ करते थे, पूर्व सीजीआई 50वें जो सीजीआई हुआ करते थे डीवाई चंद्रचूड़ जी, उन्होंने एक बात भी बोली थी, उसको भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये सेक्शन 6 देख लेते हैं, पेनल्टीज यानी दंड, पनिशमेंट क्या है। देखिए अगर किसी ने भी इन चीज़ों का उल्लंघन करने की कोशिश की, जबरदस्ती कन्वर्ट करने की कोशिश की, तो उनको 3 साल की सजा। उसके अलावा वहां पर अगर चरित्र यानी उनका कन्वर्जन करने की कोशिश की है, किसी भी चीज़ को, मतलब कोई कम्युनिटी, कोई ए था उसको बी बनाने की कोशिश की, मंदिर था मस्जिद बनाने की कोशिश की, या मस्जिद है मंदिर बनाने की कोशिश की, तो वहां पर तो 3 साल की तो सजा होगी होगी, उसके साथ फाइन यानी जो जुर्माना होगा वो भी लगाया जाएगा। अब जो मैंने कहा ना सर्वोच्च न्यायालय की एक व्याख्या है, मई 2022 में डी वाई चंद्रचूड़ जी जो हमारे 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते, तो उन्होंने एक बात बोली थी कि देखिए उपासना स्थलों की धार्मिक चरित्र की जांच की अनुमति दी जा सकती है।
तो ये एक एग्जम्पशन और आता है हमारे सामने कि भाई वो जो स्वामित्व जानने की बात हो रही है ना वहां पर, कि भाई यहाँ पर ये जो याचिका डाली गई है वो ये नहीं कह रहा कि आप इस दरगाह को हटा के यहाँ पे मंदिर बना दीजिए, नहीं, वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पर जो है पहले मंदिर हुआ करता था, आप उसकी जांच करवा लीजिए। तो उन्होंने वो जांच करने की बात बोली गई है। क्लियर हुआ? तो वो कन्वर्ट करने की बात नहीं हो रही, वो वहां जांच करने की बात हो रही है। तो जांच कर सकते हैं, ऑब्वियसली जांच कर सकते हैं, और इसको लेकर के भी जांच कर सकते हैं। मुस्लिम समुदाय ने इस एक्ट को लेकर भी लेकर गए हैं वो सुप्रीम कोर्ट में कि आप ये जांच भी बंद करवा दीजिए। क्लियर हुआ? अब आगे चलते हैं। अब देखिए जांच तो हो गई, बशर्ते कि ऐसी जांच से धार्मिक चरित्र में कोई बदलाव न हो, ये बात भी बोली गई है। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखती हैं। ये 1991 एक्ट है जो मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया। अब आते हैं अपने मुद्दे पे जो आज का इस वीडियो का मुद्दा है। देखिए अजमेर, जिसे तब अजय मेरू के नाम से जाना जाता था, कभी ये चौहानों की राजधानी हुआ करती थी जो एक राजपूत वंश की ही थी, जिसने 7वीं से 12वीं शताब्दी तक जो आज का आज का जो प्रेजेंट राजस्थान है, हरियाणा है, दिल्ली है, उत्तर प्रदेश है, उनके कुछ हिस्सों पर शासन किया था। अजय देव जो थे उन्होंने उनको 12वीं शताब्दी के मध्य में शहर के निर्माण का श्रेय दिया जाता है। ग्यारह सौ बानवे में ग्यारह सौ बानवे में तराइन का तराइन का दूसरा युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज द्वितीय यानी जिन्हें पृथ्वीराज चौहान के नाम से जाना जाता है, उनको हरा दिया गया अफगान आक्रमणी मोहम्मद गौर ने। अब जैसे ही हराया था तो गौरी ने क्या किया, गौरी की सेना ने अजयमेरू में हत्याएं की, यानी जो शहर है अजयमेरू में हत्याएं की, लूटपाट के मन, मूर्ति, मंदिरों, इन स्तंभों, नींवों सबको नष्ट कर दिया। अजय मेर अजय मेर स्थित न्यायविद एक हर बिलास शारदा की जो पुस्तक, उनमें ये सब बातें बोली गई है। अब इस पुस्तक का हवाला ही दिया गया है। देखिए भाई ये जो याचिका डाली गई, याचिका को तो एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है भाई आपने याचिका डाली, हम एक्सेप्ट करते हैं, तो आप किस बेस पे कह सकते हैं कि यहाँ पर मंदिर हुआ करता था? तो उन्होंने ये जो शारदा जो बुक है, शारदा के द्वारा जो बुक लिखी हुई है, इसमें कुछ ऐसे तथ्य निकले हैं जिनको लेकर कोर्ट में पहुंचा गया और कहा गया कि देखिए यहाँ पर ये बात बोली गई है, तो इस बेस पे जो है यहाँ पर ये मुकदमा, मतलब कि ये मुकदमा आगे बढ़ाया गया। अभी हम इसको जानेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या बोला गया है। देखिए इसके बाद जो ये हुआ, गोरी की सेना ने शहर को लूट लिया, एक तरीके से बर्बाद कर दिया, मंदिर मूर्तियों सबको तोड़ दिया इन्होंने। तो 400 साल तक जो है वो एक तरीके से जीर्ण शीर्ण यानी कि ऐसी डिस्पेयर अवस्था में रहा था, मतलब इसका सही से उत्थान नहीं हो पाया था जब तक कि मुगल सम्राट अकबर उसका शासन का दौर नहीं आ गया था। पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य में ऐसा कहा जाता है कि जहां ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की कब्र है वहां कभी बाघ घुमा करते थे। शारदा ने अपनी बुक में लिखा, मकबरा खुद पंद्रहवीं शताब्दी के मतलब बाद में, यानी हाफ जब पंद्रहवीं शताब्दी बीत गई थी उसके बाद में बनाया गया था। परंपरा के अनुसार शारदा ने लिखा जिस तहखाने में ख्वाजा को दफनाया गया था, अब ये जानेंगे ख्वाजा ये जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ये कौन है, इसको भी हम जानेंगे। तो बोला गया जिस तहखाने में ख्वाजा को दफनाया गया था उसमें मंदिर, उसमें वहां पर मंदिर में महादेव की छवि है, जिस पर एक ब्राह्मण परिवार द्वारा प्रतिदिन चप्पल रखी जाती है, जिसे अभी भी दरगाह घरियाली द्वारा बनाए रखा जाता है। क्लियर। तो ये बात बोली गई है इस पुस्तक में। तो इस ये जो बात बोली गई इसको लेकर वो COURT पहुंच गए कि हाँ देखिए यहाँ पर बोला गया यहाँ पर मंदिर है। हालांकि उनके विवरण में ये नहीं कहा गया कि दरगाह बनाने के लिए मंदिर को नष्ट किया गया। क्लियर हुआ। रॉबर्ट हैमिल्टन इरविन ने अपनी एक पुस्तक some account of the general and medical topography of Ajmer 1841 के अंदर ये आई थी। उन्होंने एक कहानी के बारे में भी लिखा है। उस कहानी में अजमेर के एक सबसे विद्वान सेवक की अपनी एक कहानी बताई है। अब ये कहानी क्या है, एक सेवक था, उस सेवक ने रॉबर्ट हैमिल्टन को एक कहानी सुनाई थी और उस कहानी को अपनी एक बुक, कौन सी बुक है, some account of the general and medical topography of Ajmer, इस बुक में उस कहानी को लिखा है। उस कहानी में क्या लिखा गया, इरविन ने लिखा, एक जगह पर महादेव को समर्पित एक प्राचीन मंदिर था जिसका शिवलिंग पत्तियों और कूड़े यानी झाड़ियों से छिपा हुआ था। इस जंगल में ख्वाजा 40 दिनों तक ध्यान करने के लिए रुके थे और हर दिन वे शिवलिंग पर एक लटकती हुई एक पेड़ की शाखा पर पानी की एक छोटी सी मशक लटकाते थे। मतलब कि शिवलिंग हो गया, शिवलिंग के ऊपर एक पानी से भरा हुआ एक मटका समझ लो, जिससे पानी टप टप किया करता था, शिवलिंग पे गिरा करता था। हर दिन वे शिवलिंग पर ऐसी चीजें करते रहते थे। मतलब पानी क्या होता था के ऊपर लटकती हुई एक पेड़ की शाखा पर, ये तो होगी ना बात अपनी क्लियर, पानी लगातार जो है इस पर गिरता रहता था। आखिरकार महादेव उनकी इस बात से काफी ज्यादा खुश हो गए और उन्होंने वो शिवलिंग से ही जो ये हैं ख्वाजा ख्वाजा जो है इनकी तारीफ की, इनके गुणों की प्रशंसा के लिए वो उन्होंने काफी कुछ बोला। तो ये कहानी ऐसा बोला गया अपनी ये बुक जो है इरविन ने अपनी इस बुक में ये बातें बोली है। अब एक और इतिहासकार हुए पीएम करी, उन्होंने जिनकी एक बुक है the shrine and cult of Muin al din Chishti Ajmer 1989, जिनमें उन्होंने इरविन के काम का हवाला दिया। उन्होंने किंवदंती के एक अलग संस्करण का उल्लेख किया जिसमें ख्वाजा की कब्र के नीचे शिवलिंग स्थित है, ऐसी उन्होंने ये बात बोल दी। क्लियर। तो इरविन की कहानी होगी, इरविन को जो सुनाई गई थी, क्या कहानी होगी कि ये जाते थे जंगल के अंदर, जंगल में वहां पर ध्यान के लिए जाते थे, वहां पर एक शिवलिंग होता था, शिवलिंग के पेड़ के ऊपर वो एक मशक, एक पानी की मशक, एक मटकी लटका देते थे और उस मटकी से पानी टपकता रहता था शिवलिंग पर, और जिससे भगवान शिव जो है वो काफी खुश हुए, उन्होंने उनकी प्रशंसा की। फिर एक और कहानी जो बोली गई है पीएम करी के द्वारा, वो ये बोली गई है कि ख्वाजा की जो कब्र है उनके नीचे वहां पर शिवलिंग स्थित है। एक और भी हमने जैसे देखा कि मंदिर हुआ करता था शिव का, ये भी बात बोली गई है। क्लियर हुआ।
तो ये होगी। फिर आते हैं सिस्तान से अजमेर तक की यात्रा। देखिए अजमेर शरीफ के खादिमों द्वारा सुनाई गई ये किंवदंतियां यह स्पष्ट करती हैं कि क्यों सभी धर्मों और सभी वर्गों के जो लोग हैं ख्वाजा को अपना सम्मान देने आते थे। भगवान शिव के साथ मोइनुद्दीन चिश्ती की जो मुलाकात की किंवदंतियों के बारे में बोलते हुए इरविन ने लिखा है, इस परंपरा से हिंदू मुसलमान के साथ ख्वाजा को सम्मान रूप से पूजते थे। मतलब ऑब्वियसली यहाँ पर एक जो कहानी ये प्रचलित हुई कि देखिए भगवान शिव जी जो हैं इन्होंने चिश्ती ये जो है मोइनुद्दीन ख्वाजा ख्वाजा मोइनुद्दीन से बात की थी। तो ये जैसे कहानी जो लोकप्रिय हुई, लोगों के अंदर एक तरीके से भाव उत्पन्न हुए कि हाँ भाई यहाँ पर भगवान शिव ने इनके साथ बात की है, तो हिंदू मुस्लिम जो है वो यहाँ पर इनके साथ मिलने आया करते थे। भारत भर में कई सूफी दरगाहों पर आप जाकर देखेंगे ऐसी कहानियां आपको मिलेंगी। सूफीवाद जो है वो इस्लाम का एक रहस्यवादी पहलू 7वीं और 10वीं शताब्दी के बीच पादरी वर्ग के रूढ़िवादिता और उमा की बढ़ती सांस्कृतिकता के प्रतिकार के रूप में उभरा था। मतलब कि जहां पर एक तरीके से कट्टर इस्लाम जो वहां पर पनप रहा था, उस इस्लाम से निकलकर एक तरीके से सूफीवाद वहां पर आया था। देखिए सूफी परंपराएं क्या हैं, खासतौर पर सूफीवाद जो है वो एक तरीके से चिश्ती संप्रदाय की परंपरा है, जिसमें कौन कौन जो है जैसे Muinuddin और उनके बाद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो इनके ही शिष्य थे, हजरत निजामुद्दीन औलिया, नसरुद्दीन मोहम्मद चिराग देहलवी जैसे सूफी गुरु इनसे जुड़े, जो सभी जो थे वो दिल्ली के थे। पहले ये मौजूद स्थानीय प्रथाओं में काफ़ी प्रभावित थे। अब देखिए जैसे जैसे अब यहाँ पर ये जो सूफीवाद था, जिस तरीके से यहाँ पर एक भगवान शिव की बातें जैसे होने लगी, तो ये जब बातें होने लगी ना, तो उस वक्त का जो वहाँ पर एक समझिए जो इस्लाम था, रूढ़िवादी इस्लाम जो बात की गई थी, उनमें यहाँ पर बोला गया था कि ये जो आप कर रहे हो ना ये गलत है, ये आप धर्म के खिलाफ जा रहे हो, इस्लाम में ये बात बोल दी वहां पर, ठीक है। और इस अधर्म के रूप में अजमेर के सबसे पहले जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं उनका उदाहरण निकल कर आता है। उन्होंने कहा, इतिहासकार एक मेहरू जाफर की एक बुक में बात बोली गई, मोइनुद्दीन चिश्ती 2008 में उन्होंने लिखा कि मोइनुद्दीन चिश्ती कहते हैं तपस्वियों को योग करते उन्होंने देखा, उन्हें एहसास हुआ कि उनकी और इस देश के जो घुमक्कड़ फकीरों की कितनी समानता है, और जो उनकी तरह आध्यात्मिक पूर्णता प्राप्त कर आध्यात्मिक पूर्णता प्राप्त करने के अंतिम साधन के रूप में अपने निर्माता के प्रति अपनी पूरी भक्ति व्यक्त करने से नहीं डरते हैं। मतलब एट दी एंड वो क्या कहते हैं कि भाई हमें अपना मोक्ष प्राप्त करना है तो मोक्ष कैसे प्राप्त करेंगे, भाई हमारे जो भगवान हैं उनकी भक्ति में पूर्ण रूप से लिप्त हो जाओ, उसके लिए वो बिल्कुल भी नहीं डरते, ये बात बोली। तो ये उन्होंने देखा ये तो हर जगह कॉमन है, तो ये बात उन्होंने बोल दी। तो 1141 में फारस के एक प्रांत सिस्तान है जहां पर इनका जन्म हुआ था, मोइनुद्दीन। 14 साल की उम्र में ये अनाथ हो गए थे। इब्राहिम कंदोजी नाम का एक भटकते हुए फकीर ने संयोगवश इनकी मुलाकात हुई, और जो ये इब्राहिम कंदोजी हैं इन्होंने ही जो देखिए क्या हुआ, जो Muinuddin Chishti हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अकेलेपन, मृत्यु, विनाश से परे सत्य की खोज पर सलाह देने के लिए सलाह दी थी। किसने सलाह दी थी? इब्राहिम किंदोजी ने इनको सलाह दी थी। 20 साल की उम्र तक Muinuddin ने व्यापक रूप से यात्राएं की और बुखारा और समरकंद के मदरसों में धर्मशास्त्र, व्याकरण, दर्शन, नैतिकता और धर्म का अध्ययन किया था। फिर हेरात, वर्तमान जो अफगानिस्तान में है, Muinuddin की मुलाकात जो ख्वाजा उस्मान हरूनी से हुई, जो चिश्ती संप्रदाय के एक सूफी गुरु थे, जिनसे उन्होंने एक गुरु आध्यात्मिक गुरु मिले और उन्हें चिश्ती सिलसिले यानी कि आध्यात्मिक वंश की श्रृंखला में दीक्षित किया था। Muinuddin ने कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को अपना पहला अनुयायी यानी पहला शिष्य स्वीकार किया, जिसके साथ वे मुल्तान गए, जहां उन्होंने संस्कृत का अध्ययन किया और हिंदू विद्वानों से बात की। इसके बाद वे लाहौर आ गए, फिर दिल्ली गए और अंततः ग्यारह सौ इक्यानवे में वो अजमेर पहुंचे। अजमेर में उनकी मुलाकात उनकी पत्नी बीवी उम्मतुल्लाह से हुई और उन्होंने उसी शहर में बसने का फैसला किया। बीबी और Muinuddin का एक मिट्टी से बना एक मामूली सा घर हुआ करता था। फिर उस घर में बहुत जल्द ही सभी लोगों ने एक शरणार्थी के रूप में वहां पर शरण लेनी स्टार्ट कर दी, जिनके पास छत नहीं थी, जिनके पास रहने की जगह नहीं थी, खाने को खाना नहीं था। जो लोग सांत्वना और शांति चाहते थे तो वो यहाँ आ जाते थे। उनकी उदारता और निस्वार्थता के अद्भुत कार्यों ने Muinuddin को गरीब नवाज या गरीबों का दोस्त की उपाधि दिलाई। तो अब समझा ना, स्टार्टिंग में मैंने आपको लिखा था गरीब, वो वहां पर आप लिखाया था, तो वो इन्हीं का एक उपनाम है जो क्योंकि ये गरीबों की मदद करते थे, तो गरीब नवाज या गरीबों का दोस्त की उपाधि वहां से उनको मिल गई। फिर दरगाह का विकास, अब ये जो दरगाह है वो कब बनी? देखिए Muinuddin की जो मृत्यु है वो बारह सौ छत्तीस में हुई। ख्वाजा की मृत्यु पर उनके अवशेषों को उसी कोठरी में दफनाया गया जिसमें वे रहते थे, लेकिन उन पर कोई चिनाई वाली कब्र नहीं बनाई गई। वास्तव में ऐसा लगता है कि उन्हें अजमेर से भुला दिया गया था। अपनी ये बुक जो है सरदा ने अपनी बुक में ये बात लिखी। पीर के एक पक्का, अरे चल रहा है ना ये, हाँ, पीर के लिए एक पक्का मकबरा पहली बार चौदह सौ साठ में, देखिए बारह सौ छत्तीस में मृत्यु हुई, कब बना मकबरा? चौदह सौ साठ के दशक में, जो खिलजी शासकों ने बनाया। मालवा के खिलजी शासक, दिल्ली के खिलजी शासकों से अलग है ये, इनको एक जैसा मत समझ लेना, ठीक है। सुल्तान मोहम्मद खान खिलजी और उनके बेटे गयासुद्दीन ने बुलंद दरवाजा बनवाया, जो दरगाह का विशाल उत्तरी प्रवेश द्वार है। अब देखना, ये जो सुल्तान है मोहम्मद खान खिलजी और उनके बेटे ने जो ये दरवाजा बनाया ना, बुलंद दरवाजा, जो कहाँ पर है? उत्तरी प्रवेश द्वार है। तो इसी को लेकर याचिका में इस प्रवेश द्वार की वास्तुकला, जो आर्किटेक्ट है इस द्वार के ऊपर जो हवाला देते हुए कहा है, शारदा की जो इस बुक में भी बात बोली गई है, बोला गया है कि यह द्वार जो है किसी हिंदू इमारत के अवशेष नक्काशीदार पत्थर से बना तीन मंजिल छतरी छतरियों द्वारा दोनों ओर टिका हुआ है। इन छतरियों की सामग्री और शैली से स्पष्ट रूप से उन्हें हिंदू मूल को दर्शाती है, ये बात बोली गई। क्लियर हुआ?
और साथ ही साथ ये बोला गया कि एक पुराने जैन मंदिर का भी हिस्सा थे ये जो द्वार यहाँ पर लगाए गए, जिन्हें ध्वस्त कर दिया गया था। इमारत की उत्तरी इमारत की उत्तरी दीवार पर एक शिलालेख के अनुसार अजमेर दरगाह का वर्तमान सफेद संगमरमर का आप देखते हैं गुंबद मुगल सम्राट हुमायूं हुमायूं के शासनकाल के दौरान 1532 में बनाया गया था। अब लेकिन अजमेर में वास्तविक विस्तार अकबर के शासनकाल में हुआ, जो फतेहपुर सीकरी के बाद चिश्ती संत सलीम चिश्ती का एक बहुत बड़ा भक्त था। इतिहासकार कैथरीन बी असर ने अपनी मौलिक कृति आर्किटेक्चर ऑफ मुगल इंडिया ग्यारह सौ उन्नीस सौ बानवे में लिखी ये बात है। 1579 तक अकबर 14 बार अजमेर में मुइन अल-दीन चिश्ती की दरगाह पर तीर्थ यात्रा पर आ चुके थे। शहर को चिश्ती संप्रदाय में अकबर की रुचि ने जो नया दर्जा दिया, उससे धार्मिक संरचनाओं के निर्माण में काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिला। इससे शाही फरमान से और ज़्यादा बढ़ावा दिया गया। 1570 में दशक की शुरुआत में अकबर ने दरगाह के दक्षिणी उत्तरी द्वार तो आपके समझ में आ गया, अब दक्षिणी प्रवेश द्वार में पश्चिम में एक मस्जिद बनवाई जिसे अब अकबरी मस्जिद कहा जाता है। बादशाह जहांगीर ने 1605-1627 जो उनका शासनकाल रहा है, शाहजहां 1628 से 1658 शासनकाल में आगे का निर्माण करवाया। 1616 में जहांगीर ने संत की कभी कब्र के चारों ओर जालीदार एक सोने की रेलिंग भी वहां पर बनवाई थी। क्लियर हुआ? तो ये था आज का टॉपिक। भाई वहां पर हिंदू मंदिर था या नहीं था, देखिए वो तो फैसला COURT करेगी, एएसआई मतलब कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा वहाँ पर सर्वे किया जाएगा, वो अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे, तब वो जाके चीज़ें सामने आएंगी। तो मैंने आप लोगों को इतिहास बताया कि हाँ इनका एक तरीके से कहाँ से शुरुआत हुआ, कहाँ इनका जन्म हुआ, कैसे मृत्यु हुई, कैसे कैसे यहाँ पर मकबरा बनाया गया। क्लियर हुआ? तो ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, कोई भी आपकी शिकायत है, कुछ भी चीज़ें समझ नहीं आई है, कमेंट सेक्शन ओपन है, तो जाकर आप वहाँ पर अपनी कमेंट्स में सेक्शन में कमेंट सेक्शन के अंदर अपने विचार रख सकते हैं। और पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.